नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Vidhi teria में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर फाइनेंस कंपनी के recovery agent आपकी गाड़ी को ऑन the spot उठा ले जाते हैं, वो सीजर बना करके नहीं देते हैं, किसी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंट आपको नहीं देते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना है, किस तरीके से अपने लिए फाइट करनी है और किस प्रकार से ऐसे व्यक्तियों को सबक सिखाना है। दोस्तों आपने देखा ही होगा कि आपकी गाड़ी अगर वो कमर्शियल व्हीकल है, अगर वो किसी दूसरे स्टेट में गई है और वहाँ पे क्या करते हैं रिकवरी वाले कि वो वहाँ से जाते हैं, गाड़ी को ऑन the spot उठा लेते हैं। गाड़ी में जो भी स्टॉक होता है उसको या तो ख़राब होने वाला है तो वो ख़राब हो जाता है या फिर उसका मिसयूज कर लेते हैं। मान लीजिए कि आपने कोई व्हीकल फाइनेंस कराया है किसी भी फाइनेंस कंपनी से या फिर किसी भी बैंक से, अगर वो टू व्हीलर है, थ्री व्हीलर है, फोर व्हीलर है या कोई बड़ी गाड़ी है, तो यहाँ पे मैटर ये बनता है कि अगर कोई भी फाइनेंस कंपनी का recovery agent आपकी गाड़ी को उठा लेता है, गाड़ी को उठाने के समय किसी प्रकार का कोई भी कागज़ दस्तावेज आपको नहीं देता है, तो यह एक इलीगल होता है। दूसरी बात, मान लीजिए कि आपकी गाड़ी फोर व्हीलर है और recovery agent ने गलत तरीके से उसको ड्राइव की, मान लीजिए कि वो नशे में ड्राइव करता है और उसके बाद उससे किसी का एक्सीडेंट कर देता है, उससे कोई भी क्राइम करता है, तो इसमें आपको बहुत ही दिक्कत होने वाली है। इसमें आपको दिक्कत क्या होगी कि आप गाड़ी के मालिक हैं, सबसे पहले तो आपके ऊपर केस बनेगा, वह रिकवरी का जो एजेंट है वो तो या तो भाग जाएगा या फिर मौके पे पकड़ा भी जाएगा, तो भी आपके ऊपर केस बनता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना है, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही ध्यान से देखिए, ये वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है, इस वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और अंत तक देखिए। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस चैनल पर कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, यदि किसी भी recovery agent ने अगर आपकी गाड़ी को बिना किसी भी कागज़ के उठा लिया है, वह गाड़ी कोई भी हो सकती है, अगर वह दो पहिया है या तीन पहिया है या चार पहिया या आपकी बड़ी कोई कमर्शियल व्हीकल है, तो इसमें देखिए प्रॉब्लम क्या हो सकती है। अगर वह बड़ी कमर्शियल गाड़ी है, उसमें कोई स्टॉक है तो वो ख़राब हो सकता है, या वो चोरी हो सकता है, या बैंक उसको बेच सकता है, या recovery agent उसको ख़राब कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि अगर यहाँ पे recovery agent के द्वारा कोई भी एक्सीडेंट किया जाता है तो यहाँ पे सबसे पहले आपके साथ प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि आपके नाम पे गाड़ी है, यानी गाड़ी का आरसी आपके नाम पे है। तो अगर पुलिस केस होता है तो यहाँ पे आपके फंसने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो अगर आपकी गाड़ी recovery agent बिना किसी दस्तावेज के उठाता है तो तुरंत आप अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाइए और सीधे सीधे कंप्लेन फाइल करिए, एफआईआर लॉन्च कराइए, एफआईआर दर्ज कराइए कि हमारी गाड़ी को इस व्यक्ति ने लूट लिया है, हमारी गाड़ी में ये ये सामान थे, ये स्टॉक थे, हमें डर है कि इस गाड़ी से कहीं ना किसी की हत्या हो जाए या अपहरण हो जाए, किसी का मर्डर हो सकता है, किसी को किडनैप किया जा सकता है, किसी का एक्सीडेंट हो सकता है, तो उसमें हमारे फंसने के चांसेस हैं। तो कृपया करके ऐसे व्यक्ति की गिरफ्तारी जल्द करें और हमारी गाड़ी की सुपुर्दगी यानी कि रिकवरी जल्द से जल्द हमें कराएं। तो दोस्तों इसमें आपको एफआईआर दर्ज करानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने एफआईआर दर्ज नहीं कराई है तो यहाँ पे आपको मुश्किल होने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि मेरे पास दो ऐसे केसेस आए थे कि जिसमें कि रिकवरी एजेंट ने उस व्यक्ति की स्प्लेंडर बाइक को उठा लिया था और फिर वह अपने दोस्तों के साथ मिल करके चैन स्नेचिंग करता था। तो जब उसकी गाड़ी पकड़ी गई तो वह जो रिकवरी एजेंट थे वो भाग गए और उसमें जब गाड़ी को देखा गया, आरटीओ से जब उसका नंबर वगैरह और मालिक को ट्रेस किया गया तो हमारे क्लाइंट को पकड़ लिया गया और हमारे क्लाइंट के ऊपर झूठे मुकदमे लाद दिए गए और बहुत सारे मुकदमे उसके ऊपर लाद दिए गए। लेकिन ईश्वर का बहुत ही अच्छा साथ था कि जहां से इसकी गाड़ी उठी थी और जहां पे वो स्पॉट हुआ था वहां पे कैमरे लगे हुए थे, जिसकी वजह से हमारे क्लाइंट को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। तो मैं आपको अवेयर कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि आप कभी भी अगर आपके साथ ऐसा होता है, फाइनेंस वाले आपकी गाड़ी को उठाते हैं, तो आप उनकी शिकायत तुरंत करें, जल्द से जल्द करें, अन्यथा आपके साथ कुछ भी अनहोनी हो सकती है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जा करके कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।